विद्यार्थियों, ऑनलाइन कक्षा में आज आपका स्वागत है। आज प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के साथ में बातचीत करेंगे। विद्यार्थियों, जैसा कि आपको ज्ञात है, प्रथम वर्ष के प्रथम प्रश्न पत्र में कबीर की साखियाँ हमारे कोर्स में है और कबीर की साखियाँ जो हैं वो जीवन के अनुभव को बताने वाली है। उसमें व्यक्तिगत जीवन का, सामाजिक जीवन का और आध्यात्मिक जीवन का सभी का पक्ष बहुत मजबूती से उभर कर आया है। कुल मिलाकर जीवन का संदेश देने वाली है ये साखियाँ। तो विद्यार्थियों, जो साखियों का महत्व है वो जीवन में कितना उपयोगी है और कितना सार्थक करता है जीवन को, इसके बारे में कबीर जो प्रकाश डालते हैं, आज हम उस पर चर्चा करेंगे। विद्यार्थियों, कबीर की रचनाओं में जो है सबसे महत्वपूर्ण स्थान साखियों का है और साखी जो शब्द है वो संस्कृत के साक्षी शब्द का अपभ्रंश और साक्षी का अर्थ है गवाही, गवाही देना। जो कुछ स्वयं देखा है या अनुभव किया है उसे सच्चाई और ईमानदारी के साथ में प्रस्तुत करना। इस प्रकार कबीर की जो साखियां हैं उनका तात्पर्य क्या हुआ? प्रत्यक्ष और यथार्थ ज्ञान, यानी जीवन के नैतिक, आध्यात्मिक और व्यावहारिक उलझनों को सुलझाने के लिए जिस यथार्थ ज्ञान की आवश्यकता पड़ती है वह साखियों में है। इस तरह साखियों में जो कबीर ने प्रत्यक्ष और प्रामाणिक अनुभवों से संबंधित उन विचारों को रखा है जिनके अनुकूल आचरण करने पर मानव मात्र का कल्याण हो सकता है। तो कबीर ने अपनी साखियों का विभाजन जो है वो कई अंगों में किया है। जैसे हमारे कोर्स में भी है, गुरुदेव का अंग, सुमिरन का अंग, ज्ञान विरह का अंग, इस अंग और माया का अंग, पर्चा का अंग इत्यादि। और इन अंगों के अंदर गुरु की महत्ता, नाम स्मरण की महत्ता और ज्ञान प्राप्ति का महत्व ये ज़्यादा खुलकर बताया गया है। इस प्रकार जो गुरु की महिमा है और परमात्मा की जो सर्वव्यापकता है, संसार की जो नश्वरता है, मन की जो शुद्धि है, माया का जो प्रपंच है और मिथ्या आडंबर, इन सब का परित्याग करने का विवेचन साखियों के अंतर्गत बताया गया है। कबीर ने जो है मानव को सदाचार और शुद्ध आचरण की शिक्षा दी है और शुद्ध आचरण के अंदर मनुष्य हमेशा ही जो है सदैव मीठी वाणी बोले, तनिक भी अहंकार न करे, कभी किसी को मूर्ख न बनाए, जैसी बातें जो हैं वो साखियों के अंदर खुल खुल कर माध्यम से आई है। जैसे कबीर कहते हैं, लोहा कभी जल पर तैर नहीं सकता, वैसे ही अज्ञानी और मूर्ख व्यक्ति भी कभी सदाचार से पूर्ण नहीं हो सकता। वो तो हमेशा दुष्कर्मों से लदा हुआ रहेगा और लोहे के समान सदैव भारी ही बना रहेगा।
अब इसके विपरीत देखो तो अच्छे व्यक्तियों का साथ सदैव करना चाहिए। जैसे स्वाति नक्षत्र की एक बूंद केले में गिरकर कपूर बन जाती है और सीप में गिरकर मोती बन जाती है और सांप के मुँह में गिरकर हलाहल विष बन जाती है। यानी जैसी संगति बैठिए तैसो ही शुद्ध होए, वैसा ही स्वभाव हो जाता है। तो सत्संगति से व्यक्ति अच्छा और असत संगति से बुरा बन सकता है। इसी प्रकार बाह्य और आंतरिक शुद्धि के द्वारा मानव मात्र को सदाचारी बनने और शुद्ध आचरण करने की सलाह भी दी गई है। तो कबीर की जो साखियाँ हैं उनके अंतर्गत बहुत सूक्ष्म अनुभूतियों के दर्शन होते हैं। आप छोटे से छोटा दोहा ले लो, उसमें ब्रह्म, जीव, जगत, माया इत्यादि का बड़े ही सुंदर और सजीव ढंग से विस्तार के साथ प्रतिपादन किया गया है। उपयुक्त प्रतीकों के द्वारा आत्मा परमात्मा का मिलन, साधक की विरहानुभूति, हठ योग की साधना, माया का प्रपंच, ब्रह्मानंद प्राप्ति आदि का निरूपण बहुत खुलकर किया गया है। तो विद्यार्थियों, कबीर की साखियां दोहा जैसे छोटे से छंद में मिलती है और बहुत ही सहज और स्वाभाविक सौंदर्य से ओतप्रोत है। ज्ञान है उसमें, भक्ति है, नैतिकता है, व्यावहारिकता है, दार्शनिकता है और भावुकता, इन सब का समुच्चय मिलता है। तो इनमें जन साधारण को ऐसा प्रकाश प्रदान किया गया है जिससे सभी भूले भटके व्यक्ति सत्य मार्ग की ओर उन्मुख हो सकते हैं। ये साखियां व्यक्ति को आत्मनिरीक्षण की ओर प्रवृत्त करती है, शुद्ध आचरण करने के लिए बाध्य करती है, दुष्कर्मों का त्याग करके सत्कर्म करने की प्रेरणा देती है और मानव मात्र में आध्यात्मिकता, नम्रता, ईश्वर का विश्वास, सच्चरित्रता, भगवत भक्ति आदि आदि का संचार करती चलती है। तो कबीर की साखियों का बहुत ही अद्भुत और अनुपम महत्व है, जो हमारे विभिन्न अंगों के माध्यम से हम उनको पढ़ेंगे। तो आज इतना ही उनकी महिमा के बारे में, और आगे अंगों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।
मैं इसको वापस समझा देती हूँ।
मैं जब गया था ना छह तारीख को तो मैंने वो क्या हुआ कि वो आईडी। हम्म।